करता हूं। हमारे सभी साथी उपस्थित हो चुके हैं। कृष्णा भैया सपरिवार आज यहां पर पधारे हुए, उनका स्वागत करते हैं। काव्य शास्त्री के छह संप्रदाय, काव्य शास्त्री छह संप्रदाय परीक्षाओं में पूछा जाता है, खासकर प्रवक्ता की परीक्षा में, हायर की परीक्षा में, जीआईसी की परीक्षा में, रीट की परीक्षा में, डीएसएसबी की परीक्षा में, असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा में, हायर की परीक्षा में, ऊंची सभी परीक्षाओं में इस प्रकार के सवाल आते हैं। जैसे पूछ लेगा अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, रीति संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, कुंतक किस संप्रदाय के प्रवर्तक हैं, क्षेमेंद्र किस संप्रदाय से संबंधित हैं, आनंदवर्धन किस संप्रदाय से संबंधित है। इस प्रकार का एक सवाल आपसे परीक्षाओं में हर बार टकराया होगा। तो आज वो हर सवाल से हम लोग भी टकरा लेते हैं पहले से ही कि प्रतियोगी संस्कृतम का मतलब हुआ प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने वाली संस्कृत। एपिसोड नंबर चौंतीस, थर्टी थ्री एपिसोड हम लोग पढ़ चुके हैं। आज काव्यशास्त्री के छह संप्रदाय पढ़ेंगे, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण। इधर देखिए ये संप्रदाय हैं रस संप्रदाय और अलंकार संप्रदाय। रस संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं भरत, भरत नाट्यशास्त्र वाले, जिन्होंने छत्तीस अध्याय लिखे हैं। अब इनके समर्थक हैं भोजराज, भट्टनायक, विश्वनाथ, राजशेखर, केशव मिश्र, शारदा तनय इत्यादि सब रस संप्रदाय के मानने वाले हैं। ये विश्वनाथ कौन है? ये वही साहित्य दर्पण वाले विश्वनाथ हैं। भोजराज ने श्रृंगार प्रकाश लिखा है। भट्टनायक जो रस की व्याख्या करते हैं भुक्तिवाद इत्यादि के संदर्भ। राजशेखर नाम आपका जाना माना है, भाव प्रकाश इत्यादि शारदा तनय की रचना है। तो ये आचार्य भरत से शुरू होता है रस संप्रदाय, और ऐसा शायद ही कोई व्यक्ति हो जो रस को डिनाई करता हो। रस की उपेक्षा किसी ने नहीं की। कोई भी संप्रदायवादी होगा रस को महत्व देता ही देता है, लेकिन रस संप्रदाय शुरू हुआ विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति से। भरत के नाट्यशास्त्र के छठवें अध्याय में भरत ने रस सूत्र लिखा, विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति, तो रस संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य भरत माने गए। और आगे चलिए अलंकार संप्रदाय में, तो अलंकार संप्रदाय के एक बहुत बड़े भामा हुए। भामा, जो भामा ने क्या लिखा? काव्यालंकार। काव्यालंकार, काव्य, काव्यालंकार में अलंकार शब्द खुद जुड़ा है, और काव्यालंकार में जो अलंकार शब्द जुड़ा है इसी से इनके अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य माने गए। इनके समर्थक में दंडी, उद्भट, प्रतिहारेंदुराज, रुद्रट, जयदेव, अप्पय दीक्षित इत्यादि हैं, जिन्होंने अपने अपने ग्रंथों में काव्यालंकार, देखिए उद्भट ने भी काव्यालंकार सार संग्रह लिखा, दंडी ने भी, प्रतिहारेंदुराज भी अलंकार के अलंकार को काव्य में महत्व देते हैं, रुद्रट भी, रुद्रट ने तो रुद्रट ने उसी प्रकार के काव्यालंकार भी लिखा। जो काव्यालंकार भामा का है वही रुद्रट का भी काव्यालंकार एक ग्रंथ है। जयदेव ने और अप्पय दीक्षित ने, सभी लोगों ने अलंकारों को महत्व दिया। ठीक है, लगभग सौ से ऊपर अलंकार जयदेव अकेले बताते हैं, एक सौ बीस के आसपास जयदेव अलंकार बताते हैं। इसी से पता चलता है कि अलंकार को ये महत्व देते हैं। आगे रीति संप्रदाय में वामन यही प्रवर्तक हैं। बहुत ज्यादा ये रीति संप्रदाय प्रवर्तित नहीं हो पाया, क्योंकि जिस संप्रदाय में अलंकार और रस का इतना महत्व हो गया हो वहां रीति को लोगों ने उतना महत्व नहीं दिया, इसलिए वामन अकेले रह गए। वामन का साथ देने वाले बहुत सारे आचार्य नहीं आए, क्योंकि अन्य आचार्यों का मानना था कि रीति को हम काव्य की आत्मा के रूप में स्वीकार नहीं कर सकते, रीतिरात्मा काव्य से इनका कथन है, इसीलिए रीति संप्रदाय में वामन अकेले पड़ गए, ऐसा कहिए कि बहुत लोगों ने साथ नहीं दिया। ध्वनि संप्रदाय बहुत प्रसिद्ध संप्रदाय है जो आनंदवर्धन के ध्वन्यालोक से शुरू होता है। तो आनंदवर्धन प्रवर्तक हैं, ध्वन्यालोक ग्रंथ लिखा, इसी के लिए ध्वनि के, ध्वनि को आलोकित करने के लिए ध्वन्यालोक लिखा। ध्वनि धन आलोका ध्वन्यालोका। तो ध्वनि संप्रदाय आनंदवर्धन से शुरू हुआ। मम्मट इनके समर्थक हैं, रुय्यक हैं, अभिनव गुप्त हैं, जगन्नाथ हैं, इन सब लोगों ने ध्वनि को महत्व को आगे बढ़ाया, खासकर मम्मट जो ध्वनि प्रस्थापन परमाचार्य कहे जाते हैं। तो आनंदवर्धन ध्वनि संप्रदाय से जुड़े हैं। अब वक्रोक्ति संप्रदाय और औचित्य संप्रदाय, देखिए वक्रोक्ति संप्रदाय कुंतक का है। जैसे वक्रोक्ति को भी कुंतक ने कहा कि वक्रोक्ति काव्य जीवितम, वक्रोक्ति जीवितम नामक अपने ग्रंथ में वक्रोक्ति संप्रदाय की शुरुआत की किसने? आचार्य कुंतक ने। और कुंतक के भी इस वक्रोक्ति को काव्य की आत्मा मानने के लिए बहुत सारे आचार्य तैयार नहीं हुए। तो जैसे वामन रीति को लेकर अकेले पड़ गए, वैसे कुंतक भी वक्रोक्ति को लेकर लगभग अकेले पड़ गए और इन पर बहुत आचार्यों ने अपनी सहमति नहीं जताई। इसलिए कुंतक वक्रोक्ति में वक्रोक्ति को महत्व तो बहुत देते हैं वक्रोक्ति जीवितम में, लेकिन वो बात बहुत आगे तक बढ़ नहीं पाई। औचित्य संप्रदाय क्षेमेंद्र से शुरू होता है, आचार्य क्षेमेंद्र इसके प्रवर्तक माने जाते हैं। और ये भी ये भी औचित्य भी बहुत दूर तक आगे नहीं गया। तो आप देखेंगे रीति संप्रदाय, वक्रोक्ति संप्रदाय और औचित्य संप्रदाय के को समर्थन देने वाले बहुत सारे आचार्य साथ में नहीं आए, लेकिन रस संप्रदाय, अलंकार संप्रदाय और ध्वनि संप्रदाय, ये तीनों संप्रदाय बहुत प्रतिष्ठित हुआ और आज भी इनमें बहुत सारे ग्रंथ लिखे जा रहे हैं और इन पर काम हो रहा है। और एक चमत्कार संप्रदाय भी कुछ आधुनिक काव्यशास्त्री मानते हैं, लेकिन ये संप्रदाय कोई बड़ा खास नहीं है, इनके साथ कोई बड़ा नाम नहीं जुड़ा है। औचित्य संप्रदाय क्षेमेंद्र का है, वक्रोक्ति संप्रदाय कुंतक का है और रीति संप्रदाय वामन का है। तो ये तीन संप्रदाय थोड़े से हल्के संप्रदाय आप कह सकते हैं, लेकिन जो तगड़े संप्रदायों में है वो काव्यशास्त्र का ध्वनि संप्रदाय जो आनंदवर्धन से शुरू होता है, और अलंकार संप्रदाय भामा से शुरू होता है जो दंडी उद्भट प्रतिहारेंदुराज रुद्र जयदेव अप्पय दीक्षित तक जाता है, काफी सारे फॉलोवर्स हैं। और रस संप्रदाय आचार्य भरत के नाट्यशास्त्र से शुरू होता है, छत्तीस अध्यायों के नाट्यशास्त्र के छह हजार श्लोकों में उन्होंने बहुत सारी, हाँ, बहुत सारी चीजें बताई, इसीलिए नाट्यशास्त्र को षट सहस्री संहिता भी कहते हैं। भोजराज, भट्टनायक, विश्वनाथ, राजशेखर, केशवमिश्र, शारदा तनय इत्यादि रस संप्रदाय को आगे बढ़ाते हैं। वैसे रस और ध्वनि ये ऐसे ग्रंथ हैं जिनको सब लोगों ने बहुत महत्व दिया। महत्व अलंकार का भी है, लेकिन रस का, अलंकार का और ध्वनि का यही संप्रदाय है जो खूब फले फूले, लेकिन रीति संप्रदाय, वक्रोक्ति संप्रदाय और औचित्य संप्रदाय उतना समृद्ध नहीं हो पाया। लेकिन जिन आचार्यों ने इनको प्रवर्तित किया वो इसमें काफी कुछ काम किए। तो मैं फिर से एक बार बताता चलूं, रस संप्रदाय में भरत हैं, अलंकार संप्रदाय के भामा हैं, रीति संप्रदाय में वामन हैं, ध्वनि संप्रदाय में मुख्य आचार्य आनंदवर्धन हैं, वक्रोक्ति संप्रदाय में कुंतक हैं, औचित्य संप्रदाय में क्षेमेंद्र हैं। लाइव क्लास रोज सुबह आठ बजे और शाम को आठ बजे संस्कृत गंगा में। तो संस्कृत गंगा के घाट पर और मिलेंगे हम सब आठ पर, वो आठ चाहे सुबह हो और चाहे शाम हो। संस्कृत से करो पा प्यार प्यार प्यार।
बहुत प्यार करने की आपको जिद होती है, खासकर जवानी बाद में आती, प्यार पहले आता है। बहुत सारे लड़के तो ऐसे हैं कि अभी हाई स्कूल कक्षा आठ पास किए हैं, कक्षा नौ पास किए हैं, जवान नहीं हुए, लेकिन प्यार करने लग जाते हैं। कृष्णा भैया का एक बालक है, अभी छह साल का है और उनके मकान मालकिन की शिकायत आ गई थी। तो भैया ये ऐसा होता है, वो पाँच छः साल का है लेकिन अब जवान नहीं हुआ, प्यार करने लगा। संस्कृत से करो प्यार, जीवन होगा आपका खुशहाल। ऐसा ही मैं आपसे निवेदन करूंगा कि जन जन में संस्कृत का दीप चलेगा, भारत फिर से विश्व गुरु बनेगा। और भारत विश्व गुरु बनता किसके दम पर? ज्ञान के बल पर। और ज्ञान किसमें है? संस्कृत में। इसलिए मैं कहता हूं सब लोग चाहे प्रतियोगी परीक्षा दे रहे हो और चाहे ना दे रहे हो, अपने दादा को, बाबा को, बच्चों को, नाती को, पंती को, बहने को, भांजी को, ना, मामा को, नाना को, मौसी को, मौसा को, साली को, जीजा को, सबको संस्कृत पढ़नी चाहिए। सामान्य नॉलेज तो संस्कृत को सबको होनी चाहिए। संस्कृत है संस्कार की भाषा, ऋषि मुनियों ने इसे है वा, वा, वाचा। तो आप भी ऋषि मुनि यदि वाचेंगे, संस्कृत को वाचेंगे तो ऋषि मुनि के संतान कहे जाएंगे, नहीं तो आपका डीएनए टेस्ट कराना पड़ेगा, पता नहीं आप कौन है, कहाँ के हैं। जब घर घर में संस्कृत का दीप चलेगा तो सुशिक्षित समाज और राष्ट्र बनेगा। इन्हीं शब्दों के साथ कि आप स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए। स्वास्थ्य सबसे ज्यादा जरूरी है, इवन पढ़ाई से भी ज्यादा। और आप भाई, आप राष्ट्र में राष्ट्रीय कार्य, कार्य कर पाएं, इसके लिए भी तो स्वास्थ्य ही चाहिए। पढ़ पाएं तब भी स्वास्थ्य ही चाहिए। आपकी जब सांसें बंद हो जाएंगी तो आप चाह कर भी कुछ नहीं करेंगे। तो जीवन की हर सांस बचा के रखिए, किसी काम में आएगी। रोज रात आठ बजे और रोज सुबह आठ बजे, शुरुआत संस्कृत के साथ और शाम संस्कृत के साथ। हर शाम संस्कृत के नाम। लोग कहते हैं ना कि एक शाम फलाने के नाम, तो हर शाम संस्कृत के नाम और हर सुबह संस्कृत के नाम, ताकि आप भी सुसंस्कृत बने, सभ्य बने, संस्कारी बने। और जहां मरने के बाद जाएं वहां आपको संस्कृत पढ़ाने को मिले, चाहे नरक जाएं और चाहे सरक जाएं। आज के लिए इतना ही। नमः संस्कृताय।